आत्मवंदन सभी को स्वागत है आप सबका Sujok with Manju में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब जानते हैं, हमारी सेवन चक्रास की सीरीज चल रही है, तो उसी के तहत आज हम बात करेंगे चक्रा नंबर फोर, अनाहता चक्रा, हृदय चक्रा या HEART CHAKRA. अब इस चक्रा का कलर ग्रीन होता है। अब प्रश्न उठता है कि हम ये चक्रा एक्टिवेट हमें क्यों करना चाहिए। देखिए, अगर आप हद से ज़्यादा सेंसिटिव हैं, इमोशनल हैं, बहुत जल्दी आप दुखी हो जाते हैं, छोटी-छोटी बातों पर आप हर्ट हो जाते हैं, कोई भी आपको बेवकूफ़ बनाकर चला जाता है, बहुत जल्दी आप दूसरों की बातों में आ जाते हैं, तो फ्रेंड्स आपका ये चक्रा एक्टिव नहीं है, ये सुप्त अवस्था में है। अब हम इसको एक्टिव कैसे करें? देखिए, क्योंकि इसका कलर ग्रीन है तो सबसे पहला तो कि हम नेचर के, प्रकृति के नज़दीक जाएं, क्योंकि जिनका ये चक्रा एक्टिव नहीं होता वो प्रकृति से दूर होते जाते हैं। तो हम पेड़ पौधों की बागवानी करें, ग्रीन, अ, ग्रास पे चलें, नंगे पैर चलें, वो और अच्छा होगा। तो हम ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि जहाँ आ-, आपको हरियाली दिखे वहाँ आप ज़्यादा से ज़्यादा जाएं। उसके अलावा जब आप प्रकृति के नज़दीक जाएंगे, आपका ये चक्रा एक्टिव होगा तो आपके मन में आनंद की अनुभूति होगी, आपके अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस वाली भावना आएगी और आपके अंदर जब आपको लगे कि यूनिवर्सल लव की भावना आ रही है, हर प्राणी आपको प्रेम दिखता है, तो आपका ये चक्रा एक्टिव हो चुका है। और फ्रेंड्स, अगर ये चक्रा एक्टिव नहीं है तो जो नीचे के तीन चक्रास हैं वो भी, उन पर भी असर जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि आप प्रकृति के नज़दीक रहें। इसके अलावा आप अनुलोम विलोम करें, क्योंकि ये हमारे हार्ट से रिलेटेड हैं। तो अगर आपका ये चक्रा एक्टिव नहीं होगा तो फिजिकली आपको चेस्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, हार्ट से रिलेटेड हो सकती है, या आपके शोल्डर या अपर बैक में भी पेन हो सकता है। और अगर ये चक्रा एक्टिव होगा तो आप फिजिकली, मेंटली, इमोशनली हर तरह से आप हेल्दी होंगे। अब तो हमने बताया कि हम अनुलोम विलोम कर सकते हैं। दूसरा ये देखिए, जो हमारे एक्यूप्रेशर पॉइंट्स हैं उनका हम एक वीडियो पहले ही बना चुके हैं, लोकेट your seven chakras, तो आप वो मेरी वीडियो देख सकते हैं। उसमें सेवन चक्रास के हमने सभी एक्यूप्रेशर पॉइंट्स बताए हैं। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप कर सकते हैं इसको एक्टिव करने के लिए। और एक इसका बीज मंत्र है यम, तो आप यम की चैंटिंग कर सकते हैं। मेडिटेशन करेंगे और मेडिटेशन करते हुए आप कहेंगे यम, यम।
या फिर आप कह सकते हैं यम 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 यम। तो आप इस मंत्र का भी उच्चारण कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट चक्रा के लिए हम फिर बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही। आत्मंदन।